Hello guys, welcome back to my YouTube channel. साथियों, आज हम आपको एक्सप्लोर कराएँगे Sher Mandal महल, वैधशाला, Sher Mandal के कई रंग, जहां मुगल शासक हुमायूं की मृत्यु हुई थी। भारत के Delhi में स्थित Purana Quila के भीतर यह सोलहवीं सदी की ऐतिहासिक Library है। इस Library को Indo-Islamic, तैमूरिड तथा फारसी वास्तुकला के मिश्रण में डिजाइन किया गया है। यह किले के अंदर एकमात्र जीवित संरचना है। Sher Mandal Purana Quila के दक्षिणी छोर पर स्थित है। यह किले के सबसे ऊंचे स्थान पर स्थित एक प्राचीन इमारत है। ऐसा माना जाता है कि मुगल सम्राट हुमायूं ने इस इमारत को अपने पुस्तकालय के रूप में इस्तेमाल किया था, जहां पर उसकी मृत्यु हुई थी। अबुल फजल, जो कि हुमायूं के बेटे अकबर के दरबार में कार्यरत थे, उन्होंने लिखा है कि 20 जनवरी पंद्रह सौ छप्पन को हुमायूं अपने विषयों को आशीर्वाद देने के लिए हाल ही में फिट की गई Library की छत पर था। उसने उम्मीद की जा रही थी कि वे एक कार्यक्रम में विभिन्न अधिकारियों की पदोन्नति की घोषणा करेंगे, जो शुक्र के उदय के साथ मेल खाता था, जिसके लिए उन्होंने अपने खगोलविदों को भी वहां बुलाया हुआ था। शाम के आसपास हुमायूं सीढ़ियों से उतरना प्रारंभ करते हैं। जब वह दूसरी सीढ़ी पर पहुंचते हैं तो अजान प्रार्थना के लिए एक मुस्लिम आह्वान जिसे होता है वो उनको सुनाई देती है। हुमायूं कथित तौर पर प्रार्थना के लिए सीढ़ियों पर ही बैठ जाते हैं। अजान होने के उपरांत जैसे ही वह खड़ा होते हैं तो उनका एक पैर लबादे में उलझ जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप वह सीढ़ियों से नीचे गिर जाते हैं और उनके मस्तिष्क में चोट आती है। एक से तीन दिन के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। इसके निर्माण को लेकर भी कुछ विवाद इतिहास में दर्ज हैं। पहले ऐसा माना जाता था कि Sher Mandal का निर्माण सूरी शासक शेरशाह सूरी ने पंद्रह सौ इकतालीस में एक आनंद महल स्थल के रूप में कराया था, जबकि हुमायूं की मृत्यु के अपने इतिहास में प्रमुखता से उल्लेख किया गया है कि इस इमारत का निर्माण हुमायूं ने स्वयं किया था। इसके उपयोग को लेकर भी विवाद इतिहास में दर्ज है। स्टीफन कैर ने अठारह सौ छिहत्तर के राज्य गजेटियर में लिखते हुए Sher Mandal के किसी भी प्रकार के महल या यहाँ तक कि एक फ्लैग टावर के रूप में उपयोग को खारिज किया था। एक अन्य इतिहासकार रामनाथ ने इसे अलमारियाँ आलों के कारण पुस्तकालय माना। इतिहासकार रामनाथ ने इसकी भौगोलिक स्थिति एवं परिस्थिति जन्य साहित्यिक कोश के प्रकाश में माना है कि यह एक खगोलीय वैधशाला रही होगी, जिसका नाम सौरमंडल रहा होगा, जो गलत धारणा के आधार पर Sher Mandal कहा जाने लगा। वास्तुकला के बारे में भी हम आपको इसके बारे में बताना चाहेंगे। यह इमारत जैसा कि आप देख रहे हैं, दो मंजिला अष्टकोणीय संरचना है, जो लगभग साठ फीट ऊंची है, जो कि लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। उस ऊपरी मंजिल छोटे छज्जों या ओवरहैंगिंग द्वारा संरक्षित है, जिसके ऊपर कंगनी है, जबकि पहली मंजिल के छज्जे समय के साथ नष्ट हो चुके हैं। छत के बीच में एक विशाल अष्टकोणीय छतरी है, जिसमें प्रत्येक स्तंभ दो पॉइंट चौंसठ मीटर की दूरी पर है। इस मंजिल के दादो में एक बारह बिंदु वाला तारा है, जिसे हुमायूं ने एक खगोलीय अंक होने के बावजूद शुभ माना था। दोनों मंजिलों में आठ अल्कोव हैं। प्रत्येक तरफ़ एक निचली मंजिल में वे बारी बारी से चौकोर और अर्ध अष्टकोणीय आकार में हैं, जबकि ऊपरी मंजिल के अल्कोव गहरे और आयताकार आकार में हैं। अल्कोव के ऊपरी मेहराब के प्रत्येक बाहरी स्पैंड्रल पर संगमरमर के शतकोणा प्रतीक मौजूद हैं। निचली मंजिल मुख्यतः ठोस है, जिसमें निर्मित सीढ़ियाँ ऊपरी मंजिल की ओर जाती हैं। इतिहास में दर्ज इसके बारे में अन्य जो तथ्य मिलते हैं, उनके बारे में भी हम आपको बताना चाहेंगे कि यह दो मंजिला अष्टकोणीय मंडल लाल बलुआ पत्थर सहित धारीदार संगमरमर से बना हुआ है, जो शेरशाह सूर के नाम पर शेर मंडल कहलाता है। ऐसा विश्वास है कि इसका निर्माण शेरशाह सूरी ने पंद्रह सौ इकतालीस ईस्वी में कराया था। बाहर की ओर इमारत के प्रत्येक कोने में गहरी मेहराबें बनाई गई हैं। दूसरी मंजिल पर चौपड़ के आकार का कमरा है, जिसमें भी गहरी मेहराबें भी हैं तथा इसके भीतरी भाग में कांच का सजावट तथा गचकारी के में ज्यामितिक ज्योमेट्रिक चित्रकारी की गई है। ऐसा माना जाता है कि शेरशाह सूरी ने इसे अपने मनोरंजन के उद्देश्य से बनवाया था, किंतु ऐसा भी कहा जाता है कि हुमायूं ने इसका उपयोग अपने पुस्तकालय के लिए किया था और इसी मंडप की सीढ़ियों से गिरकर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, यही शेर मंडल है, जिसको शेर मंडप भी कहा जाता है और हुमायूं की लाइब्रेरी के रूप में भी जाना जाता है। उसी के जो निर्माण से संबंधित तथ्य हमने आपके बताए हैं, आप सामने देख रहे होंगे। आपको यहाँ पर आना चाहिए। यह जैसा कि हमने बताया, नई दिल्ली में Purana Quila के अंदर स्थित प्राचीन इमारत है, जो सोलहवीं सदी से संबंधित बताई गई है और इसको शेरशाह सूरी के द्वारा बनाया हुआ बताया गया है और हुमायूं द्वारा भी बनाया बताया गया है, जिसके बारे में विभिन्न विवाद प्रचलित हैं। आशा करता हूँ कि यह जो मेरा वीडियो है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह के अन्य वीडियो भी मैं आपको दिखाता सकूँ। इसी आशा और विश्वास के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।